नमस्कार, मैं अनुष्का, Bihari news में आपका स्वागत है। आज शाम तक की बड़ी खबरों को जानने से पहले एक नजर डालते हैं अब तक की सुर्खियों पर। सूबे के सभी पंचायतों में बनेंगे नए भवन और R T P S counter. संपत्ति की गलत जानकारी देने वाले प्रत्याशियों पर होगी कार्रवाई। पटना में बनेगा bihar का सबसे बड़ा मॉल। दरभंगा समस्तीपुर रूट पर शुरू हुआ ट्रेनों का परिचालन। अगले अड़तालीस घंटे गर्मी के लिहाज से रहेंगी भारी। तो आइए अब जानते हैं खबरें विस्तार से। Midhani ने जूनियर इंजीनियरों के पद पर निकाली रिक्तियां। MishraDhatuNigamLimited यानी कि Midhani ने चौसठ पदों पर रिक्तियां निकाली है, जिनमें junior assistant, senior operative trainee, walking furnace operator, hot cold leveller operator, junior security inspector, junior operative trainee, Karan operator, ladal man operator, hydraulic press, charger operator और Refractary Mason के पद शामिल है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता अलग अलग है, तो वहीं उम्र सीमा भी पोस्ट के हिसाब से तीस और पैंतीस साल अधिकतम आयु निर्धारित की गई है। इस Job का लोकेशन हैदराबाद है। आवेदन करने की अंतिम तारीख अठारह सितंबर दो हज़ार इक्कीस है। वहीं इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आधिकारिक website S T T P S Midhani India dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा इन पदों से जुड़ी विस्तृत जानकारी के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए वेबलिंक को चेक कर सकते हैं। सूबे के सभी पंचायतों में बनेंगे नए भवन और R T P S counter. राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव का बिगुल फूंक चुका है और सभी उम्मीदवार मतदाताओं का ध्यान अपनी तरफ खींचने की जुगत में लगे हैं। इस बीच राज्य के पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने भी बीते दिन प्रेस को संबोधित करते हुए पंचायतों को सुदृढ़ बनाने की घोषणा की। मंत्री सम्राट चौधरी ने कहा कि bihar सरकार प्रत्येक पंचायत में पंचायत भवन बनाएगी, साथ ही साथ R T P S counter भी खोले जाएंगे, जिससे आम लोगों को छोटे कामों के लिए प्रखंड मुख्यालय जाने की जरूरत नहीं होगी। सभी पंचायतों में पंचायत कार्यपालक सहायकों की नियुक्ति होगी। आपको बताते चले कि मंत्री सम्राट चौधरी के बयान के मुताबिक परीक्षा लेकर पंचायत कार्यपालक सहायकों को भर्ती किया जाएगा। इस लिहाज से कई युवाओं को रोजगार भी मिल सकेंगे। संपत्ति की गलत जानकारी देने वाले प्रत्याशियों पर होगी कार्रवाई। bihar में पंचायत चुनाव को लेकर नामांकन का दौर जारी है। उम्मीदवारों के लिए जरूरी गाइडलाइंस को जारी कर दिया गया है। इसके तहत चुनाव में संपत्ति का गलत ब्यौरा देने वाले उम्मीदवारों पर कार्रवाई की जाएगी। जो लोग अपने शपथ पत्र में संपत्ति के बारे में गलत जानकारी देंगे, उनके खिलाफ सरकार लोक प्रहरी के माध्यम से कार्रवाई करेगी। ये बातें बीते दिन पंचायती राज मंत्री सम्राट चौधरी ने पत्रकारों को चुनाव की तैयारी को लेकर की गई बातचीत में बताया। उन्होंने कहा कि इस बार जो भी प्रत्याशी नामांकन का पर्चा भरेंगे उन्हें अपनी संपत्ति की घोषणा करनी होगी। ऐसे में गलत जानकारी देने वालों के खिलाफ सरकार नियम अठारह पाँच के तहत कार्रवाई करेगी। ऐसे पंचायत प्रतिनिधियों को बर्खास्त भी कर दिया जाएगा। अगले अड़तालीस घंटे गर्मी के लिहाज से रहेंगे भारी। सूबे में मानसून का असर कम होने से बारिश होने जैसी स्थिति नहीं बन रही है। हालांकि आने वाले अड़तालीस घंटे के दौरान भी ऐसा ही मौसम देखने को मिलने वाला है, जिस कारण से धूप की तपिश और उमस भरी गर्मी राज्य के लोगों को सताएगी। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो करीब सभी शहरों में बीते तीन से चार दिनों से अधिकतम तापमान बढ़ा है, जिस वजह से सुबह के नौ से दस बजे से ही चिलचिलाती धूप परेशान कर रही है। हालांकि कुछ हिस्सों में स्थानीय कारणों से मेघ गर्जन और वज्रपात हुआ है। मौसम विज्ञान केंद्र पटना के मुताबिक पुरवैया हवा और नमी की मात्रा में बढ़ोतरी होगी। पटना में बनेगा bihar का सबसे बड़ा मॉल। पूर्व मध्य रेलवे अपने प्रमुख स्टेशनों के पास के स्थानों को आधुनिक रूप से विकसित करने की पहल कर रही है। इसके तहत पटना जंक्शन के दक्षिणी हिस्से में बनी कॉलोनी की जगह पर राज्य का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल सह आवासीय परिसर बनाने का फैसला लिया गया है। इसके लिए पूर्व मध्य रेल व रेल भूमि विकास अथॉरिटी के बीच समझौता हो गया है और टेंडर भी निकाल दिया गया है। वहीं पटना जंक्शन के बाद Danapur station railway colony, Samastipur, Darbhanga, Gaya व धनबाद स्टेशन के पास भी रेलवे कॉलोनियों को तोड़कर कर्मचारियों के लिए मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बनाने की योजना है। दरभंगा समस्तीपुर रूट पर शुरू हुआ ट्रेनों का परिचालन। बाढ़ के कारण कई रेलखंडों पर ट्रेन सेवा को अनिश्चितकाल के लिए रोक दिया गया था, जिसे अब बाढ़ का असर थमने के बाद फिर से बहाल किया जा रहा है। इस कड़ी में पूर्व मध्य रेल ने दरभंगा और समस्तीपुर के रूट पर फिर से ट्रेन सेवाओं को शुरू कर दिया है। इस बारे में बीते दिन पूर्व मध्य रेल के सी पी आर ओ ने प्रेस विज्ञप्ति जारी कर बताया कि समस्तीपुर मंडल के दरभंगा समस्तीपुर रेलखंड के थलवाड़ा हायाघाट स्टेशन के बीच पुल के पास बाढ़ के पानी का स्तर बढ़ने के बाद परिचालन को रद्द कर दिया गया था, जिसे अब शुरू कर दिया गया है। पुनर्बहाली के बाद इस रूट से होकर बदले गए मार्ग, आंशिक समापन और आंशिक प्रारंभ कर चलाई जाने वाली स्पेशल ट्रेनों का परिचालन सामान्य रूप से हो सकेगा। bihar में सिर्फ चार जिलों से मिले कोरोना संक्रमण के मामले। राज्य में कोरोना की दूसरी लहर में एक्टिव मामलों की संख्या में लगातार गिरावट दर्ज हो रही है और अब यह संख्या अर्धशतक के करीब पहुंच गई है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी किए गए ताजा आंकड़ों के मुताबिक बीते दिन के पिछले चौबीस घंटे के दौरान कुल छह ताजा मामले आए हैं, जिनमें समस्तीपुर से तीन और बेगूसराय, नवादा व वैशाली जिले से एक एक मामले सामने आए हैं। इस दौरान पंद्रह व्यक्ति कोरोना से रिकवर भी हुए हैं, जिसके बाद राज्य में अब कुल एक्टिव केसों की संख्या चौवन हो गई है। इस दौरान रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव छह छह फीसदी हो गया है। रेरा ने बड़ी कार्रवाई करते हुए अठारह रियल एस्टेट प्रोजेक्ट कर दिए रद्द। bihar में रेरा ने बीते दिन बड़ी कार्रवाई करते हुए पटना समेत राज्य के विभिन्न जिलों के अठारह रियल एस्टेट प्रोजेक्ट्स को रद्द कर दिया है। इनमें से अकेले आठ project Agrani homes private limited और इसके ग्रुप के हैं, जो कि दानापुर, बेहटा और सोनपुर इलाके से जुड़े हैं। तो वहीं दस अन्य projects Asha homes, Balaji dreams home, Imarat construction, Goal Infratech private limited, highway and hydel projects, Om Sai construction, Sai Shrinkhala developers, Satya Sai homes, skipper Wincom private limited और वाइवल इंफ्रा प्रोजेक्ट्स के हैं। इनके प्रोजेक्ट्स को रद्द किए जाने की असली वजह जरूरी कागजात जमा नहीं करना बताया गया है। रेरा ने इन सभी कंपनियों को ग्राहक और आवंटियों का पैसा के साठ दिनों के अंदर ब्याज समेत लौटाने का निर्देश दिया है।
सितंबर में सवा करोड़ बिहारवासियों को वैक्सीन लगाने का रखा गया लक्ष्य। bihar सरकार ने इस साल के अंत तक में छह करोड़ लोगों को कोविड सुरक्षा वैक्सीन देने का लक्ष्य तय कर रखा है। ऐसे में अब जब साल खत्म होने में साढ़े तीन महीने के करीब समय शेष बचे हैं तो वैक्सीनेशन अभियान को भी गति दी जा रही है। इस क्रम में इस महीने में सवा करोड़ वैक्सीन लगाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। स्वास्थ्य विभाग के आधिकारिक सूत्रों के मुताबिक सितंबर में इस लक्ष्य के साथ ही पांच करोड़ से अधिक टीकाकरण का लक्ष्य हासिल हो जाएगा। वहीं आपको बताते चले कि bihar ने बीते दिन एक बार फिर से कोरोना टीकाकरण के मामले में देश भर में दूसरा स्थान हासिल किया। सोमवार को राज्य में सोलह दशमलव तीन दो लाख लोगों को टीका लगाया गया। राज्य में अब तक चार करोड़ पांच लाख इकतीस हजार से अधिक डोज दिए जा चुके हैं। राज्य के सफाई कर्मियों ने शुरू किया अनिश्चितकालीन हड़ताल। सूबे के सभी नगर निकायों के सफाई कर्मी अपनी बारह सूत्री मांगों के पूरे होने तक आज से अनिश्चितकाल के लिए हड़ताल पर चले गए हैं। इन सफाई कर्मियों का हड़ताल bihar लोकल बॉडीज कर्मचारी संयुक्त संघर्ष मोर्चा व bihar राज्य स्थानीय निकाय कर्मचारी महासंघ के बैनर तले हो रहा है। बताते चले कि इन सफाई कर्मियों की प्रमुख मांगों में कई मुद्दे शामिल है, जिनमें सफाई मजदूरों के खाली पदों की जल्द बहाली, सफाई मजदूरों को कभी भी सरकारी नौकरी नहीं देने के निर्णय का भी विरोध किया गया है। गौरतलब हो कि आउटसोर्सिंग पर बहाल सफाई कर्मियों के हड़ताल पर चले जाने के कारण नगर निकायों में गंदगी और कचरे का अंबार फैलने से काफी समस्याएं आएंगी, क्योंकि बारिश कीचड़ के मौसम में गंदगी से कई बीमारियों के फैलने का भी खतरा बढ़ जाता है। लोमस और याज्ञवल्क्य पहाड़ियों के संरक्षण को लेकर पटना हाईकोर्ट ने की सुनवाई। ऐतिहासिक धरोहरों में शामिल bihar के लोमस और याज्ञवल्क्य ऋषि गुफाओं के आसपास के वन क्षेत्र में अवैध खनन होने से यहां की जैव विविधता और पुरातात्विक महत्व को नुकसान पहुंच रहा है। इसे लेकर एक जनहित याचिका पर पटना हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ कोर्ट ने बीते दिन सुनवाई की, जिसके तहत कोर्ट ने केंद्र सरकार और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण से इनके संरक्षण के प्रति अब तक की गई कार्रवाई के बारे में पूछा। साथ ही इन पहाड़ियों और इसके जंगल व आसपास होने वाले खनन कार्य पर हाईकोर्ट ने जो बीस जुलाई को रोक लगा दी थी, या रोक को अगली सुनवाई तक जारी रखने का भी निर्देश दिया गया है। मामले में अब अगली सुनवाई पांच अक्टूबर को होगी। लोजपा सांसद Veena devi ने चिराग को ललकारा। लोजपा पारस गुट के संसदीय दल के नेता बनने के बाद बीते दिन पहली बार वैशाली की सांसद Veena devi पटना पहुंची, जहां पार्टी कार्यकर्ताओं ने उनका पटना एयरपोर्ट पर भव्य स्वागत किया। इस दौरान प्रदेश पार्टी कार्यालय पहुंचने के बाद पत्रकारों से बातचीत में Veena devi ने जमुई सांसद चिराग पासवान पर जमकर जुबानी हमला किया। उन्होंने कहा कि चिराग पासवान नहीं, मैं लोजपा संसदीय दल की नेता हूँ। पार्टी की सर्वसम्मति से राष्ट्रीय अध्यक्ष व केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण मंत्री पशुपति कुमार पारस ने मुझे संसदीय दल का नेता बनाया है, फिर चिराग कहां से आ गए? कोई अकेले कैसा संसदीय दल का नेता हो सकता है? वहीं Veena devi ने महिला सशक्तिकरण पर प्रमुखता के साथ काम करने की बात कही।
आर एस एस प्रमुख मोहन भागवत एक दिवसीय दौरे पर आएंगे पटना। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरसंघ चालक मोहन भागवत इस हफ्ते bihar आएंगे और राजधानी पटना का एक दिन का दौरा करेंगे। इसे लेकर संघ के उत्तर पूर्व क्षेत्र कार्यालय ने उनके पटना आने की जानकारी दी है। क्षेत्र प्रचार प्रमुख राजेश कुमार पांडे ने बताया कि गुरुवार यानी कि नौ सितंबर को मोहन भागवत पटना आएंगे, जहां वे राजेंद्र नगर स्थित विजय निकेतन में संघ के कार्यकर्ताओं के साथ बैठक करेंगे। बैठक के बाद कुछ देर विश्राम करके वे गुरुवार की रात में ही झारखंड चले जाएंगे, जहां तीन दिनों तक रांची में वे बैठकों में शामिल होंगे। इसे लेकर bihar में संघ के कार्यकर्ता तैयारियों में लग गए हैं। तेजस्वी यादव ने समझाया सी एम के जनता दरबार की क्रोनोलॉजी। सी एम नीतीश कुमार द्वारा लगाए जा रहे जनता दरबार को लेकर तेजस्वी यादव ने हमला बोला है। तेजस्वी ने कहा है कि जिसके ऊपर आरोप लगे हों उसी को जांच का जिम्मा मुख्यमंत्री दे रहे हैं, ऐसे में इंसाफ की उम्मीद बेमानी है। तेजस्वी यादव ने ट्वीट करते हुए लिखा कि नीतीश जी के जनता दरबार के ढकोसले, पूर्व जिला पार्षद की हत्या के नामजद आरोपी जदयू विधायक रिंकू सिंह पर सात महीने में कोई कार्रवाई नहीं हुई। सी एम के निर्देश पर पुलिस ने उसे बचाया। इसके साथ ही उन्होंने यह भी लिखा कि उनकी पत्नी जब जनता दरबार में पहुंची, जहां फिर उसे पुलिस के पास भेज दिया गया। क्रोनोलॉजी यही है। चौथे टेस्ट में जीत के साथ ही जसप्रीत बुमराह ने बनाया नया रिकॉर्ड। भारत और इंग्लैंड के बीच चल रहे चौथे टेस्ट में टीम इंडिया ने शानदार जीत हासिल की, तो वहीं जीत के नायकों में से एक भारतीय टेस्ट गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने एक और रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। आपको बता दें कि बुमराह ने ओली पॉप के विकेट के साथ ही अपने टेस्ट करियर का सौवां विकेट पूरा किया है। इस विकेट के साथ बुमराह सबसे तेज सौ विकेट लेने वाले भारतीय तेज गेंदबाज बन गए। और सबसे खास बात यह है कि बुमराह ने अपने ज्यादातर मैच भारत के बाहर ही खेले हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके अनुसार भारत और इंग्लैंड के बीच चौथे टेस्ट मैच में टीम इंडिया की जीत का श्रेय किस भारतीय खिलाड़ी को जाता है? आप अपने जवाब हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और bihar से जुड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए जुड़े रहे Bihari news के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।